ओके तो ओविसली हो यह रहा है कि जो हमने जाली एरकाइव 3D से डाउनलोड की है उसमें कुछ प्रोवल्लन देन हमारा मैक्स बारबर क्रैस हो रहा जब उस जाली पर हम FFD डाल रहे हैं तो हमारा मैक्स क्रैस हो जा रहा है अब आप एक काम कर सकते हैं अगर आपको वही जाल करके उसको सेट करें जितने एक्साफेजिस हो या अलग से अब्जेक्ट्स हैं उनको आप पॉलिगन में डिलीट करते हैं या आपके बाद दूसरा तरीका आप कोई दूसरी जाली डाउनलोड कर सकते हैं किसी और वेफसाइट से या एरकाइव 3D से ही कोई दूसरा तो एक दूसरी डानलोड के लिए लिए एक बार देख लिया है कि हमारी फाइल प्रॉप पर वही लास्ट वाली से हुई है अगय तो वही लास्ट जो हमारी file क्रैस हुई थी उसी लोकीशन पर हमारी file से अब आ जाता है हम अपने गूगल पर और एक वेबसाइट है यह फिसिकली फ्री त्रीडी स्काई आप यहां से पर देखे थ्री मॉडल्स कोई भी आप फ्री में डाउन्लोड कर सकते हैं आप यहां से आएं और नीचे आपको जैसी मैं एक बारे के अलग से आपको बता देता हूँ आपको यहां पर लिखना है 3D स्काई और सबसे पहला जो लिंक आपके पास आ रहा है आपको इस पर क्लिक करना है और नीचे आप आएंगे तो यहां पर काफी सारी केटिग्री आपको मिल रहे हैं फरनीचर है बात्रूम चाइल्ड रूम मट्रियल्स वगेरा आपको काफी सारी चीजे मिल जारी है अब हमको बेसिकली जाली डाउनलोंड करनी है तो एक डेकुरेशन का पार्ट है तो डेकुरेशन में आपको जाना है 3D पैनल पे और इस पर आपको करना है क्लिक अब जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ आप्सन सूपर मिल रहे है आल प्रो फ्री वगेरा तो आपको यहां से चेक करना है फ्री वाले पे तो यहां पर जितने भी मॉडल्स आपको मिलेंगे वो सारे आपको मिलेंगे फ्री में और पर देके आप सिर्फ तीन डाउनलोड कर सकते हैं तो अब यह दिख रहे हैं सारे हमको मिल रहें फ्री वाले अब यहां से हमें जो भी आपको जाली हैं से पसंद आ रही है वो आप easily download कर सकते हैं suppose हम देख लेते कि अब कौन सी जाली हमें download करनी है तो वरहल हम इसको देखें तो बड़ी basic सी जाली है यह लेकिन अच्छी आप यूज कर सकते हैं कुछ जाली यह कहाथ आपको मिלא कुछ अच्छी तो आप यह भी यूज कर सकते हैं तो वर्हल हम कुछ देखे लेते हैं साइसी इहांसे हम कोई भी ऐखाली यूज कर सकते हम यह जाली कर रहां एक newट हैमे ऐसा नहीं कि आपको पास ही पास 으र भी यह basically आपकी depend करेगा आपकी net की speed पर कि आपका net कितना अच्छा है उस speed से आपके यहाँ पर यह सारे models open हो जाएंगे तो यहाँ पर काफी सारी चीज़ें मिल जाएंगी हम वापस से आते हैं अपनी इस वाले पर अब यहाँ पर platform दिखा रहा है basically 3ds max 2014 प्लस fbx आपको इसके साथ मिल रहा है और five types के आपको यहाँ पर जाली के patterns मिल रहे है और जो render engine है basically यह corona है तो render हम basically वीरे में करेंगे और हम इसको कर लेते हैं यहाँ से download download करने से पहले से यहाँ से आपको बोलेगा यह sign-in आप करो तो आपने कर यहाँ पर सबसे पहले अपनो sign-in कर लेना तो हम कर लेते हैं sign-in मैं अपनी website जो भी मेरी gmail id है वो मैंने आपके डाल दी और यहाँ से मैंने कर लिया login ओके और हमने यहाँ से कर लिया इसको download ओके तो यह हमारा download होने लग गया आपको यह बात दिहान लख नहीं है कि पर डेके आप सिर्फ 3 download कर सकते हैं इस website से pre में then archive 3D से आप जितने चाहें उतने download कर सकते हैं दिन के ओके तो हमारी इसको download होने देते हैं then हम continue करते हैं आगे अपनी max file को तो एक बार यह download हो जाए तब तक मैं video को कर लेता हम pause ओके तो download हो गया हमारा अब हम इस folder को कर लेते हैं open तो हमारे पास कितनी सारी चीज़े आ गई यह हम देख लेते हैं सबसे पहले हमारे पास fbx हमें मिल गया max file हमें मिल गई materials मिल गए इसके और यह कुछ इसके previews हमें मिल गए अगर हम preview की बात करें तो कुछ इस टैप से जाली के previews हैं जो render होने के बात मिले हैं तो हमको जो भी जारी इसमें से पसंद होगी वह हम अपने प्रजेक्ट में यूज कर लेंगे यह max file है हम आ जाते हैं अपने max पर और यहां से इसको कर लेते हैं merge अब इसमें से जो भी जाली आपको पसंद आ रही है उसको आप use कर सकते हैं तो हम देख लेते हैं हम यह वाली delete करते हैं यह तीन भी हम delete कर देते हैं हम यूज कर रहे हैं सिर्फ यह वाली चाली unidol हमें लगानी कहां पर है इस पर हमने इसको isolate कर लिया दोनों को और इसको उठाके हम अपने इसके बरावर तक रखते हैं ओके इसकी हम location देख लेते हैं कि अभी यह कहां पर है और हमारा object कहां पर है तो हमने move यहां पर अब इ scale करके इसको adjust कर सकते हैं proper जहां तक आपको लगे कि यह set हो जाए तो snap on वापस से पहले यहां तक तो यहां से थोड़ा बाहर निकल गया तो इसको भी हम सही कर लेंगे और इदर से देख लेते हैं तो यहां से यहां तक ओके तो मेरे को लग रहा है overall सही आगी अब इस पर हम डाल देते हैं ffd आपसे देख लेते ffd पता लगे फिर से file हमारी crash now ओके तो हमने select करें control points easily होगे select इन control points को हमने यहां पर यह वाले select करें इसको यहां पर same हमने यह वाले select करें और यहां पर ओके तो इसलिए हमारी save बन गई पूरी यह बन गई हमारी जाली अब देखें और अब इस जाली की location हम कहां रखेंगे इसके बराबर इधर से थोड़ा सा भी missing है तो इसको सभी कर लेते हैं यह यहां तक ओके आ गए इसकी position हम एक बार के यहां पर रख देते हैं जहां पर यह है obviously और इसको हम कर देते हैं hide और इसको हमने कर देया है यहां से delete अब हमें इसकी coin ID अनाइड हमने किया तो हमारी जाली यहां पर लगके आ गई अब लग रहा कि इसकी thickness काफी ज्यादा कम है तो इसको वापस आप isolate कर लो और इसकी thickness थोड़ी से आप FFD से बढ़ा सकते हैं FFD अल्रेडी हमने लगा हुआ है तो control points में आके सबसे पहले हमने यह वाला control point पकड़ा यह वाला और इ इसको F12 में थोड़ा सा एक इंच बहाँ निकाल देते हैं कंट्रोल जैट control points हमने पकड़े वाई में वन इल्ची है तो सही है और इसको हम रख देते हैं इसके glass के center में जिससे glass अगर हमारा बने तो direct इस पे जाकर टकरा जाए तो हमारी जाली में लग गई इस पे भी हम single at all वीडियो एक बार हम देख लेते हैं कि हमारी चल रही है नहीं अब तो सौरी इधर से अगर देखें तो जगह काफी ज़्यादा खारी लग रही है एक बार में लिए से देखते हैं तो यहां पर यह वाल हमारी आनी चाहिए तो हम एक बार के यहां पर भी वाल बना देते और वाल कॉनसी वाली बनाएंगे तो यह वाल हमारी है एक फोर करके आप देख सकते हैं अगर आपको ऐसे ना दिखे और यह कहां पर आएगी मेरी इस पॉइंट पर और कहां तक वो हम डिसाइड करेंगे अपने एलिवेशन से ओके वाल्ट क्यू मैं एक बार क्लिए कर रह आपर यहां तक हमारी आनी चाहिए थी सेम नाइन इसकी ओवरॉल जितनी हमने वहां पर बनाई थी ओवरॉल उतनी ही हमें इस साइड बनानी है तो एक बार क्लिए इसको हम हाइड करते हैं और इसली यहां का जो हमारा एलिवेशन हो काफी अच्छा लग रहा है अब सेम एक इसकी पोजिशन हम बता देते हैं कि यह हमें चाहिए इसके सैंटर पाइंट में ओके तो हमारी आगे लेफ्ट भी में हम आगे अब एफफडी सको हमें करना तो मैं एफफडी पकड़े और इसको हमने यहां तक कर दिया सेम चाहो तो इसको यहां पर छोटा कर दो और इसको तो उसको हम ठीक करने के लिए काम कर सकते हैं अगर हमें यही जारी लगानी है तो इसके हम कंट्रोल पॉइंट्स को पकड़ कर अपने एकोडिंग थोड़ा सा उपर तक कर देते हैं जिससे कि इसका एक प्रपोर्शन सेट रहे और नीचे से भी थोड़ा बहुत अगर आप करना चाहें तो आप करते हैं ओके क्योंकि अंदर यह सारी चीजह हमारी से लिजाएंगी वाल के अंदर जो की दिखेंगी नहीं तो इसली यहां पर जाली लग गई और सही प्रपोर्शन में लग गई अब ठीक है ना फिर अच्छे से लग गई क्योंकि अंदर का अमारे व प्रन्ट व्यू में आके इस क़ौँ कर लेते हैं रोटेथ और इसकी पोजिशन और कहां प्यानी चीज़िए ऊपर तो सबसे पहले हम चाहली सेट कर लेते हैं रोटेट कर लेते हैं और इस कवई या पर लगा देते हैं spannasyon के साथ करीब करीब यहाँ जाएगी जाली हमारी और अंदर का पार्ट बेसिकली इसका दिखेगा ने तो कोई दिक्कत नहीं है अगर आप इसको ऐसे भी छोड़ देते हैं तो तो इसको यहाँ पर और यह जाली हमारी लग गई अनाई डॉल एफ थ्री ओके तो हमारी यह जाली भी लग गई अगर हम कैमरा देखें तो काफी प्रिसाइज चीज़े हमारी लग चुकी है यह जाली हमारी लग गई यह जाली हमारी लग गई तो सही है सारी चीज़े हमारी ओके है अच्छे से बन गई अवरल पूरा जितना भी हमारा एलिवेशन था वो हमारा बन गया अब मेल इसमें जो हमारा आता है जो चीज हमारी बची है वो आती है हमारी boundary ball तो इसको हम एक बार के लिए बनाते हैं फटा फट और इसको अगर हम देखें FFD को एक बार के यहां से बंद करता हूँ इस person को हम थोड़ अचा पीछे तक ले जाते हैं इसको करीब करीब मैं दो फिट पीछे तक ले जाता हूँ तो मैंने vertex पकड़े shift spline और इसको वाई में मैंने तीन फिट का छज्जा मैंने पीछे की तरफ extra दे दिया अन है डॉल अगर हम camera में देखें तो अभी थोड़ असा आगे तक आपको खिचा हुआ दिखेगा ठीक है same हम इसको बढ़ा रहे तो हमें wall भी obviously बढ़ानी पड़ेगी हम इस wall को भी slack कर लेते हैं और wall को यहां तक extend कर देते हैं snap के साथ अन है डॉल camera वापस से देखें तो सारी चीज़े सही है कोई problem नहीं है अब हम आ जाते है अपनी boundary wall की तरफ top view हमारी boundary wall यहां से start हो रही है और floor हमारा यहां तक है सबसे पहले floor को मैं थोड़ा पीछे ले जारा हूं क्योंकि main wall हमारी अंदर है यह सारा जेतना भी बनाया गया है यह सारा elevation का पाट है जो हमें client की तरफ से मिला है हम segment पकड़ते है और इस floor को तो मैं यहां तक snap करा देता हूं सेम यह floor मेरा यहां तक snap होगा और पीछे से obviously मेरा snap होगा यहां तक अब यहां पर हमारे पर बेसिकली दो entries है एक entry यहां पर और एक main entry हमारी यहां पर है तो यहां पर भी वारा floor जाएगा तो हम refine करके यहां पर कुछ vertex को कर लेते हैं add हमने एक vertex यह add किया तो snap हमने करा दिया एक vertex हमारा यहां तक एड़ एक vertex हमारा यहां तक ॉके सेम हमने यहां पर कर दिये एंड सेम एक एंट्री हमारे पास यहां पर है तो रिफाइन में जाके सेम कुछ वटेक्स हमने यहां एड किये और इनको एड़ेस्ट कर दिया अपने अकॉर्डिंग यह वटेक्स हमने पकड़ा, इसनेप यह ओवरॉल यहां तक आना चाहिए, यह यहां तक आप देखें यह जो हमारा फ्लोर था इस था बन गया अब यहां पर आएंगी हमारी क्या बाउंडरी वाल्स सेम बाउंडरी वाल्स मनाएंगे हम फ्रंट व्यू से तो हम किसी भी एक जो हमने main walls अपनी बनाई है उसकी लिए लेते हैं copy, suppose मैंने इसकी copy ली, shift के साथ हमने इसकी copy कर ली और इसकी हम position एक बार के लिए set करते है, snap हमने लिया यहां तक और इसमें obviously door window नहीं आएंगे, तो यह जो अंदर के वटक्स हमारे windows के हैं, यह हमने यहां से कर दी है, क्या, remove, तो यह wall हमारी आगई पहली, अब perspective में देखें, और जो इसकी height है, total height जो अभी आपर दे रखी है, उसको हम change करेंगे, अब एक चीज हम यहां से देखें, तो इधर से जो हमने चीज है, पीछे तक है, कोई problem नहीं है, perspective, f3, f4, तो wall हमारी obviously आगे दिख रही है, तो overall सही हैं सारी चीजे, अब इसकी height basically boundable की जो होती है, वो होती है 6 feet, तो हम boundable की height को करते हैं, 6 feet, हम आते हैं front view में और इसको isolate कर लेते हैं, यह हमने segment पकड़ा, proper हमने नीचे तक मिलाया, और y में जाके हमने इसको वापस से value दे दी, 6 feet, तो इसकी height आगे हमार पस, 6 feet, तो यह हो गए हमारी boundary wall, same, बाकि जहाँ-जहां मेरी walls है, वहाँ-वाँ मेरे को place कर रही है, यहाँ पे मेरी boundary wall है, one, vertex हमने choose करें, और यह vertex मेरा आएगा, यहाँ तक, ओके, यहाँ गई, वापस हमने rotate कर लिया, क्योंकि हमें अब इस side अपनी walls बनानी है, और इस side से मेरी wall यह continue पीछे तक जाएगी, जहाँ तक मेरी door की entry है, करीब-करीब, यहाँ तक, same, मुझे copy ले लेनी है, इस point से इस point तक, vertex वापस से आपको select करने, यहाँ पे आपको रोग देने है, क्योंकि यहाँ पे हमारी, जो boundary wall है, वो खतम हो जाती, वापस से आपने, copy ले ले ली, rotate कर लिया, हमारी यहाँ से start ओनी wall वापस से, and basically आप चाहें तो पीछे की wall को अग आपती है कोई चीज, तो हम उसको design करेंगे, वरना हम design नहीं करेंगे, same, मैंने इसकी copy ले ले ली wall की, मैं overall आपको पूरा एक तरह से बनाना, बता रहा हूं, कि किस तरह से चीजे बनती है, और इसको भी मैंने इधर से pack कर दिया, तो हमारी चारो side की boundable बन गई, 66 feet height की, आप देख सकते हैं अप camera angle में, तो यह हमारी boundable easily बन गई, अब यहाँ पर basically हमारा slope आएगा, अग रोड का level हमारा 0 है, तो हम एक बार के लिए सबसे पहले बनाते हैं अपना slope, तो top view में आगे हैं, rectangle मैंने लिया, करीब-करीब इतना, और इसको precise हम कर लेंगे अब, control है, vertex को हमने वापत सही करा, corner, यह segment होगा मेरा, इसके बराबर तक, और जो यह slope की जो मैं width रखने वाला हूँ, वो करीब-करीब रख लेते हैं, 5 feet, minus 5 feet, तो इतना काफी है, और बाकी इसमें मेरे आ जाएंगे, आगे, पात पे बगे रहा, इमरे 5 feet का मैंने बना दिया, इसको attitude value हम दे देते हैं, कितनी, जितना हमारा obviously floor होगा, मतलब की 1,5 feet का अगर हमारा floor है, तो हम इसकी attitude value दे देंगे, 1,5 feet, और इसका जो level है, वो आना चाहिए, इस floor के बराबर ता, तो left view माया के हम इसको बराबर कर लेते हैं, अब इस floor के अगर thickness की बात करें, तो मुझे लगता कि 1 feet 3 inch है, तो हमने इसको 1 feet 3 inch कर लिया, और इस पर हमने डाल दिया एक added mass, और इसके ये वाले vertex को पकड़के हमने नीचे तक apply कर लिया, तो easily हमारा slope बन गया, या आप एक काम कर सकते हैं, कि direct दोनों vertex को पकड़के, अब minus value दे सकते हैं, 1 feet 3 inch, तो इस तरह से आप करना चाहें, तो इस तरह से आप कर सकते हैं, तो मेरे को वही सही लगता है, तो वापस इस vertex को पकड़के, इसके बराबता है, assign कर देता हूँ, तो यह मेरा बन गया slope, नाइड ओल, अब जो boundary wall basically design आएगा, कुछ ना कुछ तम obviously design बना लेते हैं, सबसे बहले मैं बात कर रहा हूँ, इस वाली wall की, तो इस पर हम normal सा design बना देते हैं, कोई भी, top में आ जाते हैं, यह हम आ जाते हैं, front view में, controller, front view में हम आ गए, alt q, यहां से मैं ले रहा हूँ, एक rectangle, कुछ इस type CC की ship का, convert कर लिए इसको editable SP line में, या सेम आप उस wall की copy भी ले सकते थे, और यह नीचे का segment मैंने यहां से कर जाएं, delete, अब इस segment को मैंने पकड़ा, और तीनों side से मैंने दे दिया, इस में offset, 1 feet 6 inch का, ओके, यह मेरा offset आ गया, और जो इसका extrude है, वो अब यहां से दे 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 हैं, कितना, 9 inch, 9 inch की जगर मैं दे रहा हूं है, and 18 inch, अब वो 18 inch Q मैं दे रहा हूं, उसका एक reason है, क्योंकि जब मैं material करूँ मैं इस side से, जो में की मेरा camera angle है, तो इसका material अलग दे है, लेकिन मैं चाहरा हूं कि इसका material proper, एक देखे, तो अब हम एक काम करेंगे, कि इस वाली wall को, जो हमार के according, okay, तो मनें segment पकड़ा, ये segment हमारा इसके बरावर तक, ये हमारा इसके बरावर तक, और ये हमारा इसके बरावर तक, तो ये proper हमारी अब एक wall अन गई, अब जब इस पर single material हमारा होगा, तो काफी अच्छे से हो जाएगा, और इसको यहां से move करके, हमें इसके बरावर तक रख देना, okay, तो ये single material, मैं बता देता हूँ, ये हमारा single material और ये अंदर का एक अलग material, okay, अब एक लिए हम वापस अपना gray डाल देते हैं, तो हमारा ये बन गया, काफी अच्छे से, इधर भी हमारी boundable वापस से जानी चाहिए थी, तो अभी फलाल हमारे camera angle में दिखे ये है, तो obviously पीछे की हमारी दिखेगी ने, और ये design हमारा काफी अच्छा बन गया, same, design हमारा एक यहाँ पर बनेगा, जो कि हमने as it is, यहाँ पर बना है, तो वो हम बना लेते हैं, तो top view में आ जाते हैं, and सबसे पहला एक box यहाँ पर, तो हम एक काम करते हैं, इस वाली wall को, हम कर देते हैं, इसके पीछे तक, okay, हमने इसको यहाँ तक कर दिया, इसको वापस से हमने पकड़ा, इसी wall के हमें copy ले लेते हैं, इसको हमने snap किया यहाँ तक, और extrude value हम डाल देते हैं, 18 inch, और इसके vertex को हम कहां तक, यहाँ तक, extrude, okay, तो यह इस तरह से बाहर निकलता हो, आपको दिखाए देगा, जिस पर कि हम एक अलग texture, use कर सकेंगे, okay, तो यह हमारा बन गया, same, यह वाला design हमारा, इस side भी मैं बनाना चाहरा हूँ, मैं इसी की copy ले लेता हूँ, मैंने shift के साथ इसकी copy ले ली, and इसकी position मैंने यहाँ पर set कर ली, मेरको इस point से, मैं 4-18 इंच मेरा बचे, और last मेरा, इस face पर जहाँ पर आपको यह line दिख रही है, वहाँ पर, मेरा हो जाए, और मैंने यह vertex पकड़े, और यह vertex मैंने, उठा के first वाला यहाँ पर apply कर दे, okay, तो easily मेरा, यह चीज़ बन गई, काफी अच्छे से, अब same problem कि, अगर मैं texture करूँगा, तो पीछे वाली wall का texture मेरा change हो जाएगा, तो इस वाली wall को मेरे को इसके according precise करना ही पड़ेगा, अब यहाँ पर हम चाहें तो एक अलग से wall बना सकेते हैं, क्योंकि यह wall तो proper उपर तक है, तो हम एक काम करते हैं, SP line में हम आ गए, F3 हमने on कर लिए, यहाँ पर मेरे को एक अलग wall डालनी पड़ेगी, और इसके center में मेरे को एक अलग वो, तो सबसे पहले तो हम इस wall को बना लेते हैं, यह हमारी बन गई, इसके हमने वापस से copy ले ली, और इसके segment पकड़के या vertex पकड़के हमने इस wall के according, इसको adjust कर लिया, ओके, same, यहाँ तक, F3, जैसे के लिए यह सारा काम जो हमें करना पट रहा है, अपने Texas को ध्यान में रखते हुए करना पट रहा है, अब देखें, अना इंडॉर, तो यह भी हमारा काफी अच्छे से, बन गया, फ्रंट के हमारी design होगी, same, हमें इस side भी, ऐसे design बनाने, तो एक बारे के लिए में जो, stop view भागे हैं, सबसे पहले, यहाँ पर डेट इंच का गयाप है, यहाँ पर यहाँ बना रहा है, फिर डेट इंच का गयाप है, फिर continue वो safe है, तो इस गयाप को तो मैं भरने के लिए सबसे पहले, यह वाली वाल की मैं copy ले रहता हूँ, जो की obviously हमने 18 इंच में बनाई है, rotate, इस वाल को मैं पीछे तक कर देता हूँ, करीब करीब यहाँ तक, और इसकी जगा पर हम इसको उठाकर यहाँ लगा देते हैं, और इन वाल्स की जगा है, मैं यह 9 इंच वाली वाल को उठाकर प्लेस कर रहा हूँ, rotate, move value हमने यहाँ पर, यह copy मेरी आ गया आएगी, तो इसको भी मैंने यहाँ पर, इसको यहाँ पर, ओके, ओके, तो अब यह हमारा बने गया, इसके आगे हम बापस से continue करते हैं फिर, same, यह वाल हमारी आ गई, अब same, इस side में हमारा आएगा यह वाला, तो हम इसकी copy ले लेते हैं, rotate हमने इसको कर लिया, और इसकी position हम वापस से set कर देते हैं, इस point पर, क्योंकि हाँ पर तो obviously हम इस wall को खतम करने वाले, या उसके बराबर तक adjust कर देंगी, और इसके अंदर यह wall है, इसको हम एक बार गलिए precise कर लेते हैं वापस से, पूरी wall हमने एक बार में select कर ली, segment, यहां तक, then यह segment हमारे यहां तक, तो यह बन गी, easily, इसके बाद हमारे पास कुछ आगे, जो हमारी shapes, बचरी, उनकों बना लेते हैं, top view में हम आजाते हैं वापस से, इधर हमारी सबसे परे wall आएगी, then वापस से यह बाद भी wall आएगी, इसको और इसको हमें एक बार में select कर लेते हैं, copy, ओके, तो वह उसा ही आगी, और यहां पर हमारा आजाएगा main gate, इसकी मैंने copy ले ली, इसको यहां से select, और यह यहां पर आएगा, snap हमने कर लिया, यह wall आएगी हमारी, यहां पर, और वापस से हमारा आजाएगा, यही वाला object, तो shift के साथ copy, इसकी position एक बार के लिए दे देते हैं, यहां पर, last, यह यहां पर जाके हो जाएगा, खत्म, ओके, तो यह attack हमने पकड़ा, control Z, यह attack यहां तक, ओके, finish, देखें, यह बन गया, लेकिन अभी यह wall जो है, यह problem करेगी, तो इसको भी हमने एक बार के लिए सही कर लेते हैं, segment हमने पकड़ लिए, last यहां तक, यह यहां तक, और यह, यहां तक, ठीक है, तो overall सारी चीज़े में रिश हो गई, boundary wall की, और सारी चीज़े हमारी बन गई, अब हमारे पास बसता बेसिक लिए हमारा door, जो कि हम लगाएंगे, अब इस condition में आप एक काम और कर सकते हैं, कि यह जो हमने floor बनाया है, इसको थोड़ा सा आगे और shift कर सकते हैं, तो हमने इसको आगे shift कर लिया, इसमें यह segment, यहां तक हमने जोड़ दिया, इस side से हमने यह segment भी इधर जोड़ दिया, ओके, तो यह हमने जोड़ दिया इधर, अब देखें एक बार, ठीक है, तो काभी सही बन के, यहां पर हमारा एक एंटी डिगेट आ जाएगा, और एक main gate, obviously हमारा यहां पर आ जाएगा, तो इस पर भी normal color graph देते हैं, then अब हम बना लेते हैं, road and हमारे pathway, top view में आ गए हैं, इसके side मेरे pathway बनेंगे, obviously हमें यहां पर मैं एक rectangle बना देता हूँ, normal सा, यह convert कर लिए square dvl sp line में, corner, और इसको हम पूरा नीचे तक, इसके बरावा तक लिए लिए लिए, क्योंकि obviously हाथ तक भी हमारा आएगा, और इसके thickness, तो extrude, परीब करें हमने देती, तीन इंच, तो इसे तीन इंच हमारा, आ गया, pathway, ओके, अब सेम pathway आपको बनाने पड़ेंगे अपने, हर्थ जहां जहां आपकी boundary walls ने, उसके चारों side हमें बनाने पड़ेंगे अपने pathway, तो वो हमें एक बार के लिए बनाते हैं, ओके, यह बन गया, सेम इसकी copy में आगे ले रहा हूं, top में आके, copy, यह इसके बराबर तक, इसके हमने segment पकड़ लिए, F3 snap जिससे के हमें चीज़ें असानी से visible हो जाएं, और सेम इसकी में copy लेके, rotate, इसकी position यहाँ पर place कर देता हूं, यहाँ पर हम कर देखें, इसको हम आगे बढ़ा लेंगे, यह इसके vertex में पकड़के, कहां तक आएंगे हमारे, इस gate तक, तो हमने इसको पकड़के यहाँ तक, यह वापस इसकी हमने copy ले ली, क्योंकि आगे भी हमारे पास boundary wall है, यह वहाँ तक भी हमारे vertex जाएंगे, तो इनको पकड़ा, और यहाँ पर रोक दिया, सेम slope चाहता आप इधर भी बना लो, यह वहाँ पर आप कोई steps बना सकते हैं, अब देखें, तो यह आगया हमारा, overall slope और हमारे आगे, pathways, अब हमारे पर बस्ती जो main हमारी है road, तो उसको भी हम एक बार बना लेते हैं, और इस पर देखते हैं कि हम कुछ और डिजाइन अगर कर सकते हैं तो, और इसकी जो position है वो अंदर तक जाना चाहिए था, तो इसको तो एक बार के लिए वापस हमें set कर देता हूँ, यह हमारा जाएगा इस wall तक, इसको select पर हो, vertex, यह इसके बराबर तक आना चाहिए था, और इसकी position हम सही कर देते हैं एक बार, यह यहां तक, ओके, तो overall सारी चीज़े बन गई, अब हम सबसे पहले बना लेते हैं अपनी road, और इस path पर कुछ चाहो तो आप आगे तक, थोड़ा और बढ़ा सकते हैं, करीब करीब हमने यहां तक बढ़ा दिया, अब हम बना लेते road, तो आप चाहो तो इसे की copy ले लो, या अलग से एक rectangle बना लो, तो मैंने एक अलग से rectangle बना लिया, convert editable SP line, corner, यह edge मेरी यहां तक, इसको थोड़ा आगे तक, road की जो width है वो हम proper देंगे, तो हमने आप एक स्टूट दिया, perspective में हम आ जाते हैं, और इस ramp के नीचे हम इसको रखेंगे, left view में हम आ गए, इसको हम देखते हैं, और इसको यहां से हमने नीचे place कर लिया, ओके, तो सही से हमारी road बन गई, same road, हमारी एक किस site टर्न हो रही है, क्योंकि हमारा corner plot है, हमने इसको select किया, rotate, copy हमने लिया इसकी, इसको हम यहां पर place करते हैं, snap कर लेते हैं, यहां तक हमारा, अभी road यतनी आगे तक जा रही है, तो इसको आगे तक यतनी नीचे जाने की need नहीं है, थोड़ा आप करीब करीब यहां तक रोख सकते हैं, ओके, यह proper अभी snap नहीं हुआ, तो इसको proper snap कर देते हैं, अभी भी नहीं, ओके, तो अब हो गया, काफी अच्छे से, हमारे pathfist बन गए, हमारी road बन गई, यहां पर हमारे पास आना चाहिए था, slope, तो हम इसी slope की copy ले लेते हैं, ज़्या आप चाहें, तो वहां पर steps भी बना सकते हैं, rotate, यहां से उठा के हमने यहां पर, और इसके vertex को पकड़ के, हमने यहां तक, ओके, तो बेसिकली यह two wheeler की parking होगा जाएगी एक तरके से, और यह हमारी हो जाएगी four wheeler की, तो यह हमारे बन गए, same, इस में भी चाहो, तो आप इस, जो यह pathfist है हमारा, इसके vertex को भी आप road के vertex तक, मिला सकते हो, करीब करीब, यहां तक, ओके, तो हमने मिला दिये, same, इसको भी हम थोड़ा आगे देख कर देते हैं, और रोल सारी चीज़े बन गई, road हमारी बन गई, अब इस पर अगर आपको कोई tree लगाना है, या कोई planter वगएरा लगाना है, तो उसका भी आप ए, proper plants बनाने पड़ेंगे, तो वह हम देख लेते हैं, वह किस तरह से बनेंगे, तो हम दो पेड लगा लेते हैं, एक इस corner पे लगा लेते हैं, सबसे पहले, यहाँ पर हम एक बना लेते हैं, कोई छोटा सा planters, तो हम लेते हैं rectangle, और proper rectangle ले लेते हैं, किसी एक dimension के साथ, तो length width को हम 3-3 रख लेते हैं, हमने 3-3 fit का एक proper planter लिया, इसको convert कर लिया हमने, explain मैंने पकड़ी और इसमें एक outline दे देते हैं, basically हम, 4 inch यह 2 inch का, मैं 4 inch का दे रहा हूँ, और इसको extrude value हम दे देते हैं, करीब-करीब 3 inch, इसको select करो, इसको सबसे पहले इसके ऊपर रखो, मतलब की यहाँ पर, आ गया, यह हमारा वागया planter का base, इसके अंदर जो grass होती है, वो हमें बना रही है, तो control V, same position पे, copy हमने कर लिये, और, जो बहार की outline है, उसको हमने कर जाए, delete, और इसमें जो grass होगी, हमारी इसको हमने, एक इंच नीचे, extrude, तो यह होगी है, हमारी grass और यह होगी है, और अब यहाँ पर हमारा, easily कोई भी, 3 लग जाएगा, ओके, unidol, एक हम बना लेते हैं, करीब-करीब, यहाँ पर तो मैंने, सबसे बढ़े, इसकी position set कर लेते हैं, कि हम इसके center में लगाना चाहरे है, और यह हमारा इसके center में, ओके, तो यहाँ गया, same, इसकी copy हम ले लेते हैं, इसको हम इसके center में लगा देते हैं, और इस side से इसके center में, तो easily दो planters हमने लगा दिये, अगर आपको और लगाने, तो आप एक यहाँ लगा सकते हैं, तो हमने एक यहाँ पर भी, place कर दिया, इसको थोड़ सा चाहो तो पीछे shift कर सकते हूँ, लेकिन overall यहीं पर ठीक है, अब इधर भी चाहो तो इधर भी लगा लो, मैं फिलाल नहीं लगा रहा, अब मैं चाहरा हूँ कि यह दिवाल जो मेरी पूरी खाली दिख रहेगी मेरे को, इस पर मैं कुछ, एक slave type की बना दूँ, जिस पर कि मेरे कुछ planters और लग जाए, तो इस wall को, इसको मैंने एक बार के लिए isolate किया, F3, और इसके बिल्कुल सेंटर में, मैं एक चारों एक slave मेरी बन जा है, तो हमने top view में आके एक रेक्टेंगल बना लिया, इस wall से थोड़ा सा बाहार, करीब-करीब मैंने एक रेक्टेंगल बनाया, convert कर लिया, इसको एडिटबल poly, SP line, corner, और इस segment को मैंने 9 inch और बहार निकाल दिया, minus 9 inch, over 18 inch, इसको extrude, देने से पहले हम एक SP line बना लेते हैं, इसमें, इसे के एक outline बन जाए, और outline बना लेते हैं, करीब-करीब 2 inch की बस, क्योंकि वो रेंटर में अंदर की थिकनेस नहीं दिखती, extrude, हमनें ले लिया 6 inch, इसकी position कहाँ पे, इसके center में, ओके, जब चाहो तो इससे भी कम, 4 inch का थिकनेस का बना सकती है, यह हमारा बन गया, easily, सेम इसी जगए पर इसकी मनें copy ले ली, और बहार की SP line को कर दिया हमने, extrude value 1 inch कम, तो यह हो गया हमारा grass, तो यह हमारा बन गया planter, सेम planter हम बना लेंगे दूसरी जग़ा पर, ज्योंकि हमारी दूसरी वाली wall है, तो unidol, इस वाली पर हम बना लेते हैं, हमने यहाँ पर rotate कर लिया, इसकी position कहा, यहाँ तक, अब इनको precise कर लेते हैं, हम अपने recording, vertex हमने पकड़े, यह vertex मेरा यहाँ तक आएगा, यह vertex मेरा, यहाँ तक आएगा, overall, यहाँ तक, ओके, तो यह मेरे कुछ बन गए, planters, एक बार के लिए हम, basic color हमने करें, वो हम सब के कर लेते हैं, material, और SI, ओके, so कर लेते हैं, तो overall जितनी चीज़े थी, इस, plan के according, और elevation के according, वो सारी चीज़े हमने, बना ली, अगर हम प्यामरा एंगल देखें, तो सही है, और पीछे हम कुछ environment लगाना, जो कि हमारे grass का होगा, तो वो एक बार के लिए हम वापस से बना देते हैं, तो हमने एक rectangle ले लिया, यह हम यह road का rectangle ले सकते हैं, तो हमने copy, पर इसको यहाँ पर, मैंने paste कर दिया, और इसी को हम set कर देते हैं, अपने according, इस road के बरावर तक हम ले ले लेते हैं, यह यहाँ तक, और यहाँ पर refine कर लेते हैं, F3, यह vertex मेरा इस wall तक, यह मेरा इस wall तक आएगा, बेजिक लिए मेरे planters के लाए, और यह मेरा हो जाएगा, यहाँ तक, तो overall मैंने इक grass का एक plane बना लिया, जिस पर मेरे glass का texture आ जाएगा, सिफ्ट एस, camera angle हम देखें, तो overall हमारी जितनी complete modeling हमने कर ली, हमारे पास last time बसता है, हमारा basically इसमें door, तो door same, या तो आप download कर सकते हैं, या normal सा door कोई भी आप SP line की मदद से बना सकते हैं, तो सबसे बहले देखने तें कि download हम कैसे करेंगे, तो हम आ जाते हैं Google पर वापस से, 3D sky, models, नीचे हम देख लेते हमें मिल जाएगा, ओके तो आप यहाँ पर जा सकते हैं architecture में, fence में, तो यहाँ पर आपको basically doors मिल जाएगे, कुछ different type के आपको categories के doors मिल जाएगे, जो भी आपको यहाँ से पसंद आए, वो आप यहाँ से choose कर सकते हैं, यह आप use कर सकते हैं archive 3D का, तो जहाँ से आपको पसंद आए, वहाँ से आप door download करके, अपने model में place कर सकते हैं, तो यह तो था कि हम download किस तरह से करेंगे, और अगर आपको कोई normal सा door बनाना है, तो वो आप किस तरह से बनाएंगे, वो हम देख लेते हैं, तो हमने यह दो walls के बीच में बनाना है, और हमें height लेनी इसके बराबर, तो हमने इन दोनों को तो एक बार के लिए कर लिया, तीनों को isolate, अब normally door भी हम बनाएंगे, जो main gate entry का है हमारा, वो भी हम बनाएंगे SP line से, तो हमने एक rectangle ले लिया, इस point से इस point तक, convert कर लिया इसको editable SP line में, जो कि हम हमारी प्रता है, जो हम करते आ रहे हैं सुरू से, और इस वाले segment को में, चारण थोड़ा सा उपर चला जाए, तो यहां से मैंने 6 inch मैंने उपर ले लिया, ओके, और इधर से थोड़ा सा भार आ गया, तो इसको थोड़ा सा सही कर लेते हैं, same, इस दर से देखें, तो परफेक्ट्ली मैच है, अब इसको पकड़ो, और outline दे देनी हैं हमें 3 inch, जो कि दोर का हमारे frame होगा, पतलब की entry gate का, अब यह वाला segment आपको लेना, इसके midpoint में, और X में, minus कर देना 1.5 inch, overall आपको center में भी इसके 3 inch का frame बनाना है, मैंने 1.5 inch इदर से छोड़ा, और X में, minus 3 inch मैंने इधर value दे दी, तो 3 inch के frame मेरे आगे, और इसको हम दे देते हैं, extrude, कितना 3 inch, यह हमने दे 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 हैं extrude, यह हमारा एक frame बने गया, हम मुझे इसके center में frame बनाने, तो हमें center में frame बना लेता हूँ, वापस से मैंने एक rectangle लिया, इसके midpoint बे हाँ तक लगा लिया, convert कर लिया, इसको editable SP line में, corner, outer के frame हमने basic 3 inch में बना है, तो यह center का frame जो है, यह हम बना लेते हैं 2 inch में, minus 2 inch, यह आप चाहें, तो वापस से आप इनको भी proper 3 inch में बना सकते हैं, तो हम एक बार गले तो इनको 3 inch में ही बना लेते हैं, थोड़ा ज़ादा हो गया, y, minus 1, तो overall 3 inch का हो गया, और उपर से हम थोड़ा सच में gap छोड़ देते हैं, 0.5 inch का या 1 inch का, तो अभी final के लिए 1 inch चोड़ देते हैं, और वापस से आपको लेने इसकी copy, यहाँ पर, और एक एक inch केर में चोड़ देना कै, तो हमारे बन गए, वापस से हमने copy ली, minus 1 inch, वापस से हमने copy ली, minus 1 inch, वापस से हमने copy और ले ली इनकी, then minus 1 inch, अब यह हमारे बाहर निकल रहें, तो इनकी को मिने treat कर लिया, यह हमारे पास extra है, यह हमने treat कर लिया, तो और वरोल सारी चीज़े सही आगए, same, as plan select करो, इधर वाली, और इधर भी as it is copy कर दो, और इसमें आपको दे देना, एक स्ट्यूड, कितना, 1 inch, यहां हम रख लेते हैं, इसको, यहां पर, अब देखें, तो और वरोल हमारा door बन गया, इस पर भी एक बार के लिए, तो single shaded material जो हम डाल रहे हैं, वो डालते हैं, तो बेसिकली इस तरह से भी आप एक normal सा entry gate बना सकते हैं, अनाई डॉल, अगर हम अप्रा camera angle देखें, तो file कर लेते हैं, and overall सारी चीज़े हमारी बन गई, अब एक चीज़े हम और कर लेते हैं, कि जो starting में हमने एक frame बनाई थी, यहां पर basically, तो उसको हम थोड़ सा adjust कर लेते हैं, अपने according, यह हमने बनाया था, F4 करके मैं दिखा देता हूँ, तो यह safe हमारी पास है, इसमें basically हम चारे हैं, groups किस तरह सा हैं, तो दो तरह से आप groups बना सकते हैं, या तो आप कोई texture हैं ऐसा लगाते, groups वाला जिसमें obviously groups कटे हूँ, मैं एक बार के लिए इसमें को isolate कर लेता हूँ चीजों को, walls को अपनी, यह isolate मैंने कर लिया, तो एक बार के लिए हम देख लिएते हैं, किस तरह से मैं टेक्सर लगाना, group वाला, तो यहां से अकर ने मेरे को wooden paving इस पे लगानी है, तो मैंने यहां से लिखा wooden plank texture, और यहां से जो भी texture आपको पसंद आ रहा है, अपने groups के according, आपको यहां से download कर लेना, suppose मेरे को यह texture सही लग रहा है, मैंने यहां से इसको किया save image, और जहां भी आपके textures की location, वहां पर आपको इसको कर लेना save, हमने इसको save कर लिया, अब material पर आजाओ अपने, और यहां से एक material बना लो आप, तो हम ले लेते हैं, V-ray, bitmap, diffuse, तो bitmap के हमने location लेनी है, हमारा कहा है, desktop पर, image, all files, ओके, हम देखें एक बार, desktop पर हम आजाते हैं, इसको एक बार close, ओके, हमने कहां पर download कर लिया, इसको एक बार लिया, show in folder कर लेते हैं, ओके, यह रहा हमारा, तो इसको हम उठाके, अपने इस texture की location पर डाल देते हैं, हमने यहां से इसकी location ले लिए, खता, location, control V, यह रहा, ओके, तो यहां पर आगई, इस पर हम कर देते हैं, assign, show, और इस पर हम ने डाल दी, UVs, UVW map, box, tiles अपने को यह दे देने, 555, तो हमारे आगे, अब, आपको यह चाहिएते, horizontally, तो आप इसकी, UVs को कर सकते हैं, rotate, ओके, तो यह हो गई, कुछ इस ट्रैप से, rotate, तो यह आगए आपके कुछ, इस ट्रैप से, तो इस ट्रैप से भी आप, basically, textures के साथ, play कर सकते, और अपने, groups को create कर सकते, अब, अगर हम, चाहरें कि, हम खुद groups बनाएं, तो वो कैसे बनाएंगे, वो हम देख लेते हैं, normally, मैं इस पर वापस से, same color डाल रहा हूँ, अब, इसमें हमें, groups बनाने, तो आपको manually जाके, एक एक groups को बनाना पड़ेगा, ओके, वो कैसे, तो हम ले लेते हैं, वापस से line, और इसको सही से, हमको चीजों को create करना पड़ेगा, नीचे से start कर लेते हैं, सबसे पहले, या इसको values को हम रहने देते हैं, और इसको हमने, isolate हमने कर लिया, हमने लिया rectangle, एक ऐसी, normally मैंने एक rectangle बनाया, convert editable, SP line, one corner, ओके, Alt Q, और इसको मैं बेसिक लिए एक शूट वैलू डाल देता हूँ, अभी फलाल के लिए, unidol, और इन दोकों मैंने isolate कर लिया अब, vertex, मैं चारहूँ कि one fit का मेरा एक face बने, then उसके बाद मेरा 0.5 इंच, या one inch का मेरा groove आए, तो मैं इस point पे मैंने इसको place किया, F12, कितने इंच का, one fit का मैं चारहूँ, then इसके बाद मैं चारहूँ मेरा groove बने, अब इतनी बड़ी अगर welding है, तो one fit में हो सकता है कि वो groove समय दिखे ही न, तो आब groove को थूड़ा सा बढ़ा सकते, तो हमने ग्रूप से बढ़ा लिए, दो fit के जादा होगे, तो one fit six inch के हम रख लेते हैं, तो डेड़ फिट के हमने रख लिए, एक बार के लिए वापस से हम, one point five, तो डेड़ फिट के हमने रख लिए, अब, S-flank पकड़ो, copy, यह यहाँ तक, और group कितने inch का होना चाहिए, one inch का, तो हमने one inch का यहाँ पर gap दे दिया, same, इनकी copies हमने उपर ली, वापस से gap कितने inch का, one inch का, तो यहाँ से one inch हमने, sorry one fit हो गया, हमने one inch देना, तो यह one inch का आ गया, वापस से हमने copy, अब प्राव्म है क्या है, कि यहाँ पर जो हमारी safe है, कुछ, इस type से की moody हुई है, तो इसको हमने precise करना पड़ेगा, सबसे पहले यहाँ पर one inch का जो गुरूव आना वो हम दे देते हैं, अब इसको हम सही कर सकते, हम refine में vertex add कर करके, कि इसको सही कर लेते हैं, सबसे पहला vertex हमारा यहाँ आना चाहिए, इसके बाद हमने refine किया, कुछ vertex add किये, एक यहाँ vertex आएगा हमारा, एक यहाँ और यह दो vertex हमें नहीं चाहिए, तो delete, ओके, यह हमारा बन गया, अब same मैं इसकी copy कर सकता हूँ, और इसको mirror कर सकता हूँ, क्योंकि obviously save मेरी धर बनी, तो मैंने इसको कर लिया mirror, और mirror कर लिया मैंने इसको y में, अब हुआ क्या, यह पूरा mirror हो जागा, तो इसको हम कर सकते है, rotate, और इसको हम कर सकते है, mirror वापस से, तो यह भी इसके साथ mirror हो रहा है, तो इसको सही करना पड़ेगा, हमको, control Z, control Z, okay, copy, इस point पर, और वाई में one inch उपर, तो manually जाके अब इसको आप सही कर लेते हैं, यह vertex मेरा यहां तक आएगा, यह vertex मेरा यहां तक आएगा, यह vertex मेरा इस point तक, तो यहां पर सही हो गया, same, मैं इसकी copy ले लेता हूँ, क्योंकि यहां तक मेरे को लगता है कि, मेरा straight हो जाएगा, same one inch का मेरा groove, अब यहां पर यह problem हैं कि, इतना सा gap बच रहा है, तो कोई नहीं, इसको भी हम सही कर लेंगे, one inch, तो वरवर पूरा proper आ गया, वो gap दिख जाएगा, और यह spline हम यहां तक रोग देते हैं, same, spline continue मेरी उपर चलेगी, one inch का groove, अब इन दो की copy ले लो, one inch का मेरा groove, वापस से, वाई, one inch का मेरा वापस से groove, same, one inch का मेरा वापस से groove, manually जा जाके, आपको ek को, सही करना पड़ेगा, one up normally जाके, texture apply कर सकते, same, आपको texture मिल जाएगा, कोई wall का white color में, अगर आपको normal paint में चाहिए, तो वो भी आप बना सकते हैं, okay, same मैंने इसकी copy ले लिए, one inch, अब ये इदर थोड़ा, मेरा turn होना चाहिए, तो vertex में हम आगे, ये vertex में यहाँ तक, refine करके, इसमें कुछ vertex में आड़ कर लिए, पहला vertex हमारा यहाँ पर आ जाएगा, और दूसरा vertex हमारा यहाँ पर, ये value हमारी यहाँ पर, इस aspirine को पकड़ के हमारा last, यहाँ पर, okay, y में one inch, segment, यहाँ तक, तो सारी shape हमारी बन गई, और इसको X2 हमने already दिया हुआ है, हमने X2 दे दिया 3 inch, आप देखें, ये group मेरे बन गए, और पीछे तो already मेरी wall है, तो उस पर ये aside हो जाएगे, अब basically डेड इंच के दिये, दो इंच, तो इसकी position हम देख लेते हैं, बारे लिए कहानी चीए, यहाँ पर, और ये हमने दे रखे हैं, डेड इंच के, इसको अपने hide कर लिया, और इसको हमने delete कर दिया, unidol, F3, और यहाँ पर हमारे easily groups बन गए, तो इस तरह से आप अपने groups को बना सकते हैं, तो overall देखें हमारी सारी चीजे, camera हमारा ये रहा, shift, frame, F10, HDD video render रहा कर निकालना चाहरे हैं, तो वह हम देख लेते हैं, यहां से custom की जगा आप ले सकते हैं, HDTV video, तो proper frame होगी, यहाँ पर हमारे basically planters आजाएंगे, पीछे planters आजाएंगे, तो overall हमारी सारी modeling complete, इस पर last material करते थे हमारा, तो इस तरह से basically आप किसी भी project की modeling कर सकते हैं, बाई!